आज हम इस वीडियो में करेंगे Class 8th hindi Manjiri book का पाठ तीन, सच्ची वीरता। ये पाठ एक निबंध है और इस निबंध के लेखक हैं सरदार पूर्ण सिंह जी। उन्होंने इस पाठ में सच्ची वीरता यानी सच्चे वीर पुरुषों के गुणों के बारे में बताया है। प्रस्तुत पाठ में इन वीर पुरुषों के धैर्य, साहस और स्वाभिमान जैसे गुणों पर प्रकाश डाला गया है और ये भी बताया गया है कि वीर पुरुष प्रत्येक स्थिति में यानी कोई भी स्थिति हो उसमें वो सच्चाई का साथ देते हैं। तो चलिए पाठ शुरू करते हैं। सच्चे वीर पुरुष धीर, गंभीर और आज़ाद होते हैं। धीर का अर्थ होता है जो शांत स्वभाव का व्यक्ति होता है, बहुत नम्र स्वभाव का। गंभीर यानी सीरियस और आज़ाद होते हैं, यानी उनकी सोच जो होती है वो बिल्कुल आज़ाद होती है। उनके मन की गंभीरता और शक्ति समुद्र की तरह विशाल और गहरी होती है, आकाश की तरह स्थिर और अचल होती है। परंतु ये शेर जब गरजते हैं तो सदियों तक इनकी दहाड़ सुनाई देती है और अन्य सभी आवाज़ें बंद हो जाती हैं। यानी जब ये वीर पुरुष अपनी सच्चाई पर आते हैं तो फिर कोई भी इनके आगे टिक नहीं सकता। तो फिर एक कहानी बताई गई है। एक बार एक बागी गुलाम और एक बादशाह के बीच बातचीत हुई। यह गुलाम कैदी दिल से आज़ाद था। बादशाह ने कहा, मैं तुमको अभी जान से मार डालूंगा, तुम क्या कर सकते हो? गुलाम बोला, हाँ, मैं तो फांसी पर चढ़ जाऊंगा, पर तुम्हारा तिरस्कार तब भी कर सकता हूँ। तिरस्कार यानी अपमान। मैं तुम्हारा अपमान तब भी कर सकता हूँ जब तुम मुझे फांसी पर चढ़ा दो। इस गुलाम ने दुनिया के बादशाहों के बल की हद दिखला दी कि बादशाह के जो बल होता है, जो उनकी ताकत होती है, उससे भी वो नहीं डरता। वो एक दिल से बिल्कुल आज़ाद ख्याल का था। बस इतने ही जोर और इतनी ही शेखी पर ये झूठे राजा मारपीट पर कायर लोगों को डराते हैं। शेखी करना मतलब अपनी शान दिखाना, अपनी हेकड़ी दिखाना। और ये जो राजा होते हैं, ये जो बादशाह होते हैं, वो बस अपनी झूठी शान दिखाने के लिए जो कायर लोग होते हैं उन्हें डराते हैं। चूँकि लोग शरीर को अपने जीवन का केंद्र समझते हैं, सभी लोग यही सोचते हैं कि जो हम पर अगर अत्याचार किया गया तो उससे वो डर जाते हैं। तो यहाँ पर बताया गया है कि हर इंसान अपने आप को बचाने के लिए डरता है और किसी भी बलवान व्यक्ति के आगे झुक जाता है। इसलिए जहाँ किसी ने इनके शरीर पर ज़रा सा ज़ोर से हाथ लगाया, वहीं वे मारे डर के अधमरे हो जाते हैं। केवल शरीर रक्षा के निमित्त ये लोग इन राजाओं के ऊपरी मन से पूजा करते हैं, यानी अंदर से उनकी इज्जत नहीं करते, लेकिन ऊपरी मन से उनकी पूजा सिर्फ इसलिए करते हैं कि वो इनसे डरते हैं।
सच्चे वीर अपने प्रेम के ज़ोर से लोगों के दिलों को सदा के लिए बाँध देते हैं। जो भी सच्चे वीर होते हैं, वो लोगों के मन में अपने आप ही घर बना लेते हैं। फौज, तोप, बंदूक आदि के बिना ही वे शहंशाह होते हैं। उनके पास कोई फौज नहीं होती है, तोप बंदूकें नहीं होती हैं, फिर भी वो अपने आप में एक राजा होते हैं। मंसूर ने अपनी मौज में आकर कहा कि मैं खुदा हूँ। दुनियावी बादशाह ने कहा, यह काफिर है। यानी जब उसने कहा कि मैं खुदा हूँ तो काफिर का अर्थ होता है जो ईश्वर को नहीं मानते हैं, उन्हें काफिर कहा जाता है। मगर मंसूर ने अपने कलाम को बंद नहीं किया, मतलब वो जो कह रहे थे उन्होंने उससे अपने को पीछे नहीं हटाया। पत्थर मार मार कर दुनिया ने उसके शरीर की बुरी दशा कर दी, परंतु उस मर्द के मुंह से हर बार यही शब्द निकला, अनलहक, यानी मैं ही ब्रह्मा हूँ, मैं ही खुदा हूँ। मंसूर का सूली पर चढ़ना उसके लिए सिर्फ एक खेल था। महाराजा रणजीत सिंह ने फौज से कहा, अटक के पार जाओ। अटक यानी जो सिंधु नदी होती है उसे अटक कहा जाता है, तो उसके पार जाओ। अटक चढ़ी हुई थी और भयंकर लहरें उठी रही थीं, यानी उस समय नदी में काफ़ी तेज बहाव था। जब फौज ने कुछ उत्साह प्रकट ना किया, मगर फौज जो थी वो नहीं जाना चाहती थी, तब उस वीर को जोश आया, लेकिन वो वीर जो था वो तैयार हो गया। महाराजा ने अपना घोड़ा दरिया में डाल दिया। कहा जाता है कि अटक यानी सिंधु नदी जो थी वो सूख गई और सब पार निकल गए। लाखों आदमी मरने मारने को तैयार हो रहे हैं, गोलियां धुआंधार बरस रही हैं। आल्प्स के पहाड़ों पर फौज ने चढ़ना ज्यों ही असंभव समझा, यानी जब फौज ने सोचा कि यहाँ तो चढ़ना असंभव है, तभी वीर नेपोलियन को जोश आया। नेपोलियन फ्रांस के महान राजा थे और उन्हें जोश आया और उन्होंने कहा, आल्प्स तो है ही नहीं। फौज को निश्चय हो गया कि आल्प्स तो है ही नहीं और सब लोग पहाड़ के पार चले गए। एक भेड़ चराने वाली और सतत्व गुण में डूबी हुई युवती कन्या, सतत्व गुण होते हैं सादगी और सच्चाई से भरी हुई, और यहाँ पर लेखक ने सतत्व गुण में डूबी हुई युवती कन्या का अर्थ इस तरह से बताया है कि जो फ्रांस की वीरांगना थी जॉन ऑफ आर्क, उनका उल्लेख किया है। उसने फ्रांस पर चढ़ाई करने वाले शत्रुओं का डटकर मुकाबला किया और उन्हें परास्त कर दिया। तो उनके दिल में जैसे ही जोश भरा, उनकी वीरता जागी, तो उन्होंने फ्रांस को एक शिकस्त से बचा लिया। शिकस्त यानी पराजय, हार, और इस कारण जो फ्रांस है वो बच गया। यानी वीरता की अभिव्यक्ति कई प्रकार से होती है। अभिव्यक्ति यानी जो कोई चीज़ व्यक्त की जाती है वो कई तरह से होती है।
कभी उसकी अभिव्यक्ति लड़ने मरने में होती है, कभी खून बहाने में, तलवार तोप के सामने जान गंवाने में होती है तो कभी जीवन के गूढ़ तत्व और सत्य की तलाश में। गौतम बुद्ध जैसे राजा विरक्त होकर वीर हो जाते हैं। वीरता एक प्रकार की अंतः प्रेरणा है। अंतः प्रेरणा जो प्रेरणा हमारे मन से उठती है, अपने मन की प्रेरणा। जब कभी इसका विकास हुआ तभी एक नया कमाल नजर आया, एक नई रौनक, एक नया रंग, एक नई बहार, एक नई प्रभुता संसार में छा गई। यानी जब कोई वीर पुरुष या वीर स्त्री जो है वो उसके अंदर से एक अंतः प्रेरणा जागती है तभी इसका विकास होता है। वीरता हमेशा निराली और नई होती है। नयापन भी वीरता का एक खास रंग होता है। वीरता देश काल के अनुसार संसार में जब कभी प्रकट हुई तभी एक नया स्वरूप लेकर आई, जिसके दर्शन करते ही सब लोग चकित रह गए, यानी आश्चर्यजनक रह गए। वीर पुरुष का दिल सबका दिल हो जाता है, यानी जब कोई वीरता दिखाता है तो उसके पीछे ना जाने कितने लोगों को प्रेरणा मिलती है। उसका मन सबका मन हो जाता है, उसके विचार सबके विचार हो जाते हैं, यानी सब उससे प्रेरित होते हैं। उसका संकल्प जो होता है वो सबके लिए एक संकल्प बन जाता है। उसका बल सबका बल बन जाता है, वह सबका और सब उसके हो जाते हैं। वीरों को बनाने के कारखाने कायम नहीं हो सकते। ऐसा नहीं है कि किसी कारखाने में, किसी फैक्ट्री में वीरों का निर्माण होता है। वे दो देवदार के वृक्षों की तरह जीवन के अरण्य में खुद ब खुद पैदा होते हैं। अरण्य होता है जंगल, वन। बिना किसी के पानी दिए, बिना किसी के दूध पिलाए, बिना किसी के हाथ लगाए तैयार होते हैं। दुनिया के मैदान में अचानक ही सामने आकर वे खड़े हो जाते हैं, यानी उन्हें किसी खास जगह हम नहीं ढूंढ सकते। हर बार दिखावा और नाम के लिए छाती ठोक कर आगे बढ़ना और पीछे हटना पहले दर्जे के बुज़दिल लोग होते हैं। बुज़दिल यानी जो कायर होते हैं वो। वीर तो यह समझता है कि मनुष्य का जीवन जरा सी चीज़ है, वह सिर्फ एक बार के लिए काफ़ी है। बंदूक में केवल एक गोली है, उसे एक बार ही प्रयोग किया जा सकता है। हाँ, कायर पुरुष इसको बड़ा ही कीमती और कभी ना टूटने वाला हथियार समझते हैं। हर घड़ी आगे बढ़कर और ये दिखाकर कि हम बड़े हैं, वे फिर पीछे इसलिए हट जाते हैं क्योंकि उनका मनोबल, उनका जो मन में शक्ति होती है वो किसी और अधिक बड़े काम के लिए बच जाए, यानी हम इसको अभी बचा लें, बाद के लिए रख लें। गरजने वाले बादल ऐसे ही चले जाते हैं, परंतु बरसने वाले बादल ज़रा सी देर में मूसलाधार यानी बहुत ज़्यादा वर्षा कर जाते हैं, यानी जो बादल गरजते हैं वो बरसते नहीं हैं। वीर पुरुष का शरीर कुदरत की समस्त ताकतों का भंडार है, समस्त यानी सारी।
कुदरत, कुदरत यानी नेचर, कुदरत का यह केंद्र हिल नहीं सकता। सूर्य का चक्कर हिल जाए तो हिल जाए, परंतु वीर के दिल में जो देवी केंद्र है वह अचल है, वो नहीं डगमगा सकता। यानी वीर पुरुष या वीर स्त्री कभी कोई निश्चय कर ले तो उनके मन को हम हिला नहीं सकते। कुदरत की नीति चाहे विकसित होकर अपने बल को नष्ट करने की हो, मगर वीरों की जो नीति होती है वो बल को हर तरह से इकट्ठा करने और बढ़ाने की होती है। वह वीर क्या जो टीन के बर्तनों की तरह झट से गर्म और ठंडा हो जाता है। सदियों नीचे आग जलती हो तभी शायद गर्म हो, और हजारों वर्ष बर्फ उस पर जमती रहे तो भी क्या मजाल है कि उसकी वाणी तक ठंडी हो। उसे खुद गर्म और सर्द होने से क्या मतलब। सत्य की सदा जीत होती है। यह भी वीरता का एक चिन्ह है। विजय वहीं होती है जहाँ पवित्रता हो, प्रेम हो। दुनिया तो धर्म और अटल आध्यात्मिक नियमों पर खड़ी है। दुनिया तो धर्म के सहारे चलती है, नियमों के सहारे चलती है, लेकिन जो अपने आप को उन नियमों के साथ अभिन्न करके रहता है, यानी उन नियमों से अलग होकर रहता है, विजय उसी की होती है। जब हम कभी वीरों का हाल सुनते हैं तब हमारे अंदर भी वीरता की लहरें उठती हैं और वीरता का रंग चढ़ जाता है, परंतु प्रायः वह चिरस्थायी नहीं होता। चिर यानी मन, और मन में वो स्थायी नहीं रहता। यानी हमारे अंदर वीरता की लहरें तो उठती हैं, उसका रंग तो चढ़ता है, मगर वो चीज़ जो है वो समय के साथ बदल जाती है। इसका कारण यही है कि हम सबको केवल दिखाने के लिए वीर नहीं बनना है। टीन के बर्तन का स्वभाव छोड़कर अपने जीवन के केंद्र में निवास करो और सच्चाई की चट्टान पर दृढ़ता से खड़े हो जाओ। बाहर की सतह को छोड़कर जीवन की तहों में, तह जो परत होती हैं उनमें घुसो, तब नए रंग खिलेंगे। यानी हमें टीन के बर्तन की तरह स्वभाव नहीं रखना चाहिए कि बस गर्म किया गया तो गर्म हो गया और ठंडा किया गया तो वो ठंडा हो गया। अगर कोई चीज़ आपके मन में आई है तो उसे ठानिए और उसे पूर्ण करके रहिए, तब जाकर आप जीवन में कुछ कर सकते हैं। तो ये तो पाठ हो गया। इसके प्रश्न उत्तर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आपको कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। Thank you.
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।